सेने का ठीक है हमारे next जॉग्रफर है सेने का जिनका जो काम है वो यह कि यह एक physical जोग्रफर थे छलिए फाइनली कोई तो हमें रोम में मिला रोम जॉग्रफर्त में जो physical geography में काम किया है यह एक physical जॉग्राफर थे ठीक है इसके लावा इन्होंने weathering के बारे में भी बात की है volcanic eruption के समय में यानी कि weathering due to volcanic eruption यानी कि जब volcano भटता है तो उससे जो छरण होता है weathering होती है उसके बारे में इन्होंने बताया है ठीक है उसके लावा इन्होंने delta formation के बारे में भी बात की है ठीक है तो ये तीन इनके main काम है और आपको बुक में ये तीन ही काम मिलेंगे हो सकता है एक आदा किसी किताब में बढ़ा दिया गया हो लेकिन basically ये तीन काम है तो आप तीनों में ही देखेंगे physical geography में इन्होंने काम किया है ठीक है I think एक मातर ऐसे हैं जिन्होंने physical geography में काम किया है तो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही this is all about Roman geography इसके बाद आता है हमारा dark age of Europe जिसको हम next video में पढ़ेंगे अब Roman geography को भी मैं दो पार्ट में divide कर सकता था बट मैंने सोचा कि 4-5 ही तो geography है थोड़ा सा लंबा वीडियो हो जाएगा 45-50 मिनिट का तो कोई बात नहीं एक ही वीडियो में cover कर देते हैं तो इसलिए मैंने एक ही वीडियो में cover कर दिया और इसमें थोड़ा live class की तरह मैंने board में अपने आप लिखा है पढ़ाया है वरना वैसे मैं पहले लिख लेता था फिर पढ़ाता था ठीक है तो इसलिए थोड़ा लंबा वीडियो हो गया होगा तो लाइक कर लिजिए चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को शेर करना बिल्कुल मत भूलिएगा आज के लिए बस इतना ही थैंक यू सो मच